Welcome to the Pathshala. हम SSC CGL के 2016 के क्वेश्चन पेपर कर रहे हैं। हम इसका फुल explanation दे रहे हैं। आज करेंगे हम सेट नंबर सेकंड 27 अगस्त का। एक सेट हम कर चुके हैं, आज हम देखेंगे सेट नंबर सेकंड, दूसरा सेट। अब हम ये क्वेश्चन पेपर कर क्यों रहे हैं और करना क्यों जरूरी है, थोड़ा सा ये समझ लीजिए। जो हमारी पढ़ाई, जो हमारी प्रिपरेशन है, वो एग्जाम के हिसाब से हो रही है या नहीं हो रही है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। ये जानने के लिए आपको कहाँ से पता चलेगा? ये पिछले साल के क्वेश्चन पेपर से ही पता चलता है। जो मैं 45 दिन की क्लासेस करा रहा हूँ वैकेप की, जो 50 दिन की क्लासेस करा रहा हूँ, वो चीज़ें आपको समझनी बहुत ज़रूरी है। जैसे अभी मैंने लास्ट वीडियो लेक्चर में आपको ये बताया कि 20 नंबर तकरीबन वकैब के आते हैं, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट। तो वो 20 में से 20 कैसे स्कोर करें, इस पेपर को करते वक्त मैं समझाता चलूंगा कि कितना चीज़ें आपका आता है वकैब से, कितना आता है आपका ग्रामर से और क्या-क्या हो रहा है, और जो मैं क्लासेस कर रहा हूँ उससे कितना सारा चीज़ें अभी आपको मिलने लगेगी। दो अभी आप 5-6 क्लासेस ही हुई है। तो चलिए आज का 27 अगस्त का पेपर देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 76, ये आपका पहला वर्ड है। पहले, पहले क्वेश्चन में ही आपको पूछा है जो है कि स्पेलिंग करेक्शन। स्पेलिंग करेक्शन में पूछा है कोनाइजर। कोनाइजर का मतलब होता है पारखी, किसी चीज में निपुण हो उसको बोलते हैं पारखी, कोनाइजर। कोनाइजर की स्पेलिंग होती है C O double N O I double S E U R, और ये दिया हुआ है आपके ऑप्शन नंबर बी में। इस तरीके के कुछ वर्ड होते हैं तकरीबन 100-150, जैसा कि मैंने बताया मैं एक वीडियो लेक्चर में इसको पूरा एक्सप्लेन करूंगा। और बाकी जो वर्ड्स हैं वो आपके सिनोनिम सेंटोनिम से मिलेंगे, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस में मिलेंगे, वही ईडियम में पूछा जाएगा, वही वन वर्ड में पूछा जाएगा, कभी स्पेलिंग करेक्शन में सेम चीजें पूछ देती है, तो अलग-अलग तरीके से घुमा घुमा के पूछती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77, इसमें पूछा है अपोजिट। आपको ये दिया हुआ सूद। सूद का मतलब होता है शांत करना, सूद का मतलब है शांत करना। अब आपको अपोजिट बतानी है तो आपको ऐसा कुछ वर्ड चाहिए जो सूद करने के बजाय जो है उसे भड़का रहा हो, शांत करने के बजाय उत्तेजित कर रहा हो, भड़का रहा हो। क्विंच का मतलब होता है एक तरीके से बुझाना, प्यास वगैरह बुझाना उस सेंस में आता है। तो ये सिनोनिम्स में कंसिडर कर सकते हो, इसको एंटोनिम तो नहीं ले सकते हो। मिटिगेट, मिटिगेट का मतलब होता है कम करना, ऑप्शन नंबर सेकंड है मिटिगेट। मिटिगेट का मतलब होता है कम करना, सफरिंग या पेन को कम करना, कम करके इंप्रूव करना होता है, बढ़ाना होता है लेकिन कम करके बढ़ाना होता है, इसका पॉजिटिव सेंस रहता है कम करने में। हील, हील मतलब किसी चीज जैसे रोग वगैरह है उसका इलाज अगर किया जाए तो उसको बोलते हैं हील या हीलिंग वर्ड ऐसे इस्तेमाल होता है। एजिटेट, एजिटेट का मतलब होता है उत्तेजित करना। तो एजिटेट जो है यहाँ आपका जो है एंटोनिम हुआ सूद का, क्योंकि सूद मतलब शांत करना, एजिटेट मतलब हो गया उत्तेजित करना। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 78।
यह है, अ, आपको बेस्ट एक्सप्रेस करना है, आपको मीनिंग बताना है, मतलब अब यहाँ पे सिनोनिम्स बताना है। 78 में डिवोस्टेशन दिया हुआ है। डिवोस्टेशन मतलब होता है कि किसी चीज को उजाड़ देना, फेंक देना। डिवोस्टेशन अगर जनरल वर्ड है, आप में से ज्यादातर लोग इसको जानते होंगे। डिवोस्टेशन का मतलब होता है डिस्ट्रक्शन। यहाँ पहले ऑप्शन में ही सीधे सीधे दिया है डिस्ट्रक्शन, दूसरे ऑप्शन में दिया है कंस्ट्रक्शन, तो ये अपोजिट हुआ, ये सिनोनिम्स हुआ। सेपरेशन का मतलब है अलग करना। फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन का तो कोई लेना देना नहीं है, तो यहाँ पे जो आपका पहला ही ऑप्शन हो गया डिस्ट्रक्शन, डिवोस्टेशन का। तो आप मीनिंग मतलब वर्ड जो सिनोनिम्स एंटोनिम्स में आए हैं वो देख रहे हैं कितना इजी है। क्या आपको लगता है कि पिछले साल में पहले पूछे नहीं गए हैं? पिछले 10 साल के पेपर उठा के देखिए, जितने ये वर्ड्स हैं वो पूछे गए हैं, चाहे सी एच एस एल में हो, चाहे एम टी एस में हो, चाहे सी पी ओ में हो, चाहे सी जी एल में हो, पूछे गए हैं। 79 क्वेश्चन देखते हैं। Out of the four alternative choose the one which can be substituted for the given words sentences and click the button corresponding to it. अब यहाँ पे क्या है कि आपको बताना है वन वर्ड दिया हुआ है एन एग्जैक्ट कॉपी। अब क्या आपको लगता है कि ये एन एग्जैक्ट कॉपी बहुत डिफिकल्ट वर्ड है या पूछा नहीं गया हुआ है? आप देखोगे कोई भी आप बुक उठा लो, किसी की भी बुक उठा लो, उसमें सीधा सीधा दिया होगा और उसके जो है क्वेश्चन में जब करने जाओगे तो जैसे प्रैक्टिस सेट में दिया रहता है, तो ये क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा। एन एग्जैक्ट कॉपी ये होता है फैजिमाइल, F S C S I M I A. 2015 में ये मेरे सेट में पूछा गया था, इसकी स्पेलिंग करेक्शन पूछी गई थी कि अलग-अलग स्पेलिंग दिया था, स्पेलिंग, अ, सही करनी थी। ट्विन का मतलब होते हैं भाई, दो जुड़वा भाई। मिरर का मतलब होता है, आप लोग जानते हैं मिरर का मतलब क्या होता है, इमेज होता है, लेकिन यहाँ पे एग्जैक्ट कॉपी की बात नहीं होगी मिरर के लिए। क्लोन, क्लोन हम किसी चीज के बनाते हैं वो एग्जैक्ट कॉपी, अ, के सेंस में, एन एग्जैक्ट कॉपी के सेंस में नहीं लेते हैं। तो एन एग्जैक्ट कॉपी जो होता है वो होता है फैजिमाइल। अब बात करें क्वेश्चन नंबर 80 एंड 81 की। To give money to agent for sales, जो बेचते हैं, जो बेचने वाले होते हैं, जो एजेंट्स होते हैं, जो सेल्स में काम करते हैं, तो उनको जब पैसे दिए जाते हैं तो उसको आप सभी लोग लगभग जानते हैं कि उसको बोलते हैं कमीशन। ये बहुत ईजी है। आप देखो कितने कॉमन कॉमन से वर्ड आ रहे हैं। सैलरी आपको पता है क्या है, फी आपको पता है, इंसेंटिव किसको दिया जाता है, जो एम्प्लॉय होते हैं उनको साल के एंड में बख्शीश जैसे बोलते हैं, बख्शीश दिया जाता है। लेकिन जो एजेंट होते हैं जो सेल के लिए, उनको जो पैसे दिया जाता है उनको कमीशन दिया जाता है एजेंट्स को, इंसेंटिव नहीं दिया जाता। ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। 81, a person who is working in the same institute, एक इंस्टीट्यूट में आप काम कर रहे हो, एक इंस्टीट्यूट में आपके साथ कोई और काम कर रहा हो, तो आपको याद होगा, आप बोलते हैं ये मेरा कोलीग है, वो मेरा कोलीग है, और साफ साफ यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन में दिया है कोलीग। कैप्टन आपको पता है ना कि कैप्टन क्या होता है, कैप्टन ये होता है, हेड होता है। कलेक्टर, गाइड, ऑब्वियस सी बात है नहीं होगा।
82, अब 82 से लेके 84 तक आपको क्या बताना है, ईडियम, ईडियम की मीनिंग बतानी है। दिया हुआ है कैट नैप, बिल्ली की नींद। अगर ऐसे याद रखना चाहो तो ऐसे याद रख लो कि बिल्ली की नींद कैसी होती है। बिल्ली की नींद बहुत छोटी होती है, सोई हो कोई फटक से अगर आगे पीछे निकल जाए उसकी नींद उड़ जाती है, तो इसको बोलते हैं शॉर्ट स्लीप, कैट नैप को। ये आप सारे के सारे जो चीजें हैं एक बार नोट डाउन भी कर लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन फिर दोबारा से भी रिपीट होंगे। To pull a long face, अब आपको क्या लगता है कि to pull a long face पहले नहीं आया है? आया है। To pull a long face, लंबा चेहरा बनाना, जैसे हम कभी किसी चीज पे दुखी हो जाते हैं तो ऐसे मुंह बना के खड़े नहीं हो जाते हैं, तो ये ईडियम उसके लिए इस्तेमाल होता है, to pull a long face. इसका मतलब होता है लुक्ड सैड, तो इसका थर्ड ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 84, यहाँ पे बताना है fit her, fit her like a glove, fit her like a globe, ये आपका जो है ईडियम है, इसका मतलब बताना है। Fit her like a glove, जो दस्ताना होता है उस तरीके से कोई फिट हो जाए, इसका मतलब है दस्ताना जो हाथ में आता है वो परफेक्टली फिट होता है, टू लार्ज नहीं होगा, टू सैबी नहीं होगा, टू टाइट नहीं होगा। जो fit her like a glove होता है इसका मतलब होता है परफेक्टली। इसको ऐसे याद रख सकते हो कि दस्ताना जब भी कोई प्लेयर वगैरह पहनता है जो है तो वो परफेक्टली फिट होता है, तो उससे आपको याद रह जाएगा fit her like a glove का मतलब होता है परफेक्टली। अब यहाँ पे, अ, 85 से जो क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है इसमें आपको फिल इन द ब्लैंक्स भरना है। Health is too important, health is too important to, और आपको एक बात मैं बता दूं, टू टू का यूज निगेटिव सेंस में होता है, टी डबल ओ का मतलब होता है निगेटिव सेंस में इसको लेते हैं। Health is too important to be discarded, discard मतलब क्या होता है, छोड़ना। Health is too important, health इतना ज्यादा जरूरी है कि उसे छोड़ा जा सकता है, ऐसा तो नहीं हो सकता है, तो ऑप्शन ए नहीं होगा। Health is too important to be disposed, disposed का मतलब क्या होता है, डिस्पोज ऑफ मैंने आपको एक बताया था, इसका मतलब होता है कोई चीज सेल कर देना, मतलब आपके पास कोई चीज है उसको खत्म कर देना, तो ऐसा हेल्थ के विषय में तो कह नहीं सकते हो। Health is too important to be neglected, health इतना ज्यादा जरूरी है कि इसे नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता, तो ऑप्शन नंबर 3 आपका फिट बैठ रहा है, तो ये है ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पे होगा सही, इसका राइट आंसर होगा। डिटेस्ट का मतलब क्या होता है, डिटेस्टेड का मतलब होता है नापसंद करना, तो हेल्थ नापसंद नहीं किया जा सकता, तो ऑप्शन नंबर 4 नहीं होगा, सो ऑप्शन नंबर 3 हमारा सही है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 86, I am ignorant on, innocent of, indebted to, ignoring of. ये आपका जो है वर्ड भी है, साथ में PREPOSITION भी लगा हुआ है, तो आपका दोनों चीज देखना बहुत जरूरी है। जैसे I am ignorant on, Ignorant on something possible नहीं है कि किसी चीज पे इग्नोरेंट हो जाना। इग्नोरेंट का मतलब होता है कि जैसे इग्नोर करना चाहिए चीजों को। और यहाँ पे I am देख के आप इग्नोरिंग मत लगा देना कि I am ignoring this crime. अरे क्राइम है, या तो आप करोगे या तो नहीं करोगे, तो इग्नोर तो नहीं कर सकते हो। इनडेप्टेड, इनडेप्ट का मतलब होता है रेडी होना। इनडेप्ट का मतलब होता है रेडी होना, तो किसी क्राइम का आप रेडी तो नहीं हो सकते हो। I am innocent of this crime, आप ये हो सकते हो कि आप इनोसेंट हो इस क्राइम के लिए, मतलब ये क्राइम आपने नहीं किया, तो इसका ऑप्शन नंबर जो जाएगा वो थर्ड जाएगा। I am inno sorry second जाएगा, I am innocent of this crime. चलिए 87 देखते हैं। I was free from paying the tax, the toll tax. जो टैक्स या फिर टोल टैक्स होता है, इससे आप क्या होते हो? एक्सोनरेट होते हैं या एग्जाम्प्ट होते हैं या एक्सपोज्ड होते हो। एक्सोनरेट क्या होता है, जो आपको क्राइम वगैरह में जो सजा मिलती है, अगर उससे मुक्ति मिलती है तो आप इस्तेमाल करते हो एक्सोनरेट। लेकिन अगर टैक्स वगैरह में अगर आपको छूट मिलती है तो वहां पे इस्तेमाल होता है एग्जाम्प्टेड। अगर रिबेट मिलता है, छूट मिलता है, तो वहां पे इस्तेमाल होता है exempted. I was exempted paying the toll tax, यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आएगा एग्जाम्प्टेड। एग्जाम्प्ट का मतलब याद रखना कि ये जब भी हमें टैक्स वगैरह में छूट मिलती है या तो टैक्स में रिबेट होता है, रिबेट वर्ड इस्तेमाल करते हैं, या टोल टैक्स वगैरह के लिए एग्जाम्प्ट वर्ड इस्तेमाल होता है। अब 88 है, अब इसमें ये आया कि आपका एरर फाइंड आउट करना है, इसके लिए आपको ग्रामर की नॉलेज होना चाहिए, इसके लिए आपको फ्रेजल वर्ब की नॉलेज होना चाहिए, इसके लिए आपको PREPOSITION का नॉलेज होना चाहिए। तो देख रहे हैं ऊपर वाले सारे वर्ड में PREPOSITION कहीं ना कहीं वर्ड के साथ लगा हुआ आ रहा है, तो आपको पता होना चाहिए जो हमने PREPOSITION चार्ट पढ़ाया वो। अभी एरर वाले क्वेश्चन में भी आप देखोगे कि PREPOSITION से रिलेटेड क्वेश्चन मिलेंगे। अब यहाँ पे है I used, I used a pair of black trousers for a week. अब यहाँ लगा है फॉर ए वीक और यहाँ पे लगा है आई यूज्ड टू। अगर आपका ग्रामर का नॉलेज है तो आपको पता होना चाहिए कि सिंस और फॉर कहाँ पे यूज करते हैं। I used a pair of black trouser, जैसे ही आप I used a pair of black trouser लिखते हो तो इसका मतलब ये हो जाता है कि आप ये कह रहे हो कि आप पास्ट इंडेफिनिट में बात कर रहे हो, क्योंकि वर्ब we to जो फॉर्म होती है वो पास्ट इंडेफिनिट लेती है। तो यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट दिया है और फॉर या फिर सिंस ये अगर इस्तेमाल होता है तो कभी भी पास्ट इंडेफिनिट तो हो नहीं सकता, या तो परफेक्ट टेंस होता है या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है। तो यहाँ पे आपका ए पार्ट ही गलत है। अब यहाँ पे जैसे I use to a pair of black trousers, ये भी गलत हो जाएगा, तो यूज टू भी कभी-कभी सेंस में आता है कि यूज टू होगा। यहाँ पे जो होगा वो होगा या इस तरीके से कि जैसे पास्ट में है तो पास्ट में ही बात करते हैं, I had been using a pair of black trousers for a week, ये सही हो सकता है। या फिर ऐसे कह सकते हो I had used a pair of black trousers for a week, तो सही होगा।
चलिए 89 क्वेश्चन देखते हैं। He has made a mistake on which I am certain. He has made a mistake, he has made a mistake, आपका यह है perfect tense, has made a mistake of which I am certain. अंदर दिमाग में एक तरीके से सेंटेंस को पढ़ के ये लगता है कि he has made a mistake, उसने एक मिस्टेक किया है, ऑफ विच जो कि मैं या जिससे मैं अनसर्टेन हूँ, अनिश्चित हूँ, जिसको मैं जानता नहीं हूँ। लेकिन यहाँ पे इसका सेंस इस तरह भी सही निकलेगा कि he has made a mistake of which I am certain, उसने एक मिस्टेक किया जिसको लेके मैं निश्चित हूँ। तो ये सेंटेंस पूरी तरीके से सही है। एक कंफ्यूजन ये होता है कि I am uncertain, यहाँ पे फीलिंग आती है कि I am uncertain, तो ये होता है I am certain, तो आप निश्चित हो सकते हो या अनिश्चित हो सकते हो। तो यहाँ पे सी पार्ट में गलती नहीं है। अब आपको चेक करना है, फर्स्ट पार्ट में गलती है, he has made a mistake, कोई गलती नहीं है, ऑफ विच कोई गलती नहीं, it means है कि सेंटेंस करेक्ट है। एक बार आप पूरे ग्रामर की क्लासेस देख लोगे तो मैं जो अभी समझा रहा हूँ वो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि ग्रामर की क्लासेस अभी हमारी पूरी नहीं हुई है, तो हो सकता है कि आपको कई जगह डाउट हो रहा होगा। यहाँ पे मैंने इसका आंसर छोड़ रखा है ताकि आपको समझ में आ जाए कि इसका डी पार्ट सही था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 90 देखते हैं, इसमें भी एरर फाइंड आउट करना है। He was not allowed for the teacher to read in a low voice. He was not allowed, allowed for something होता है, अलाउड बाय समवन होता है। यहाँ पे देखिए सेंटेंस सही से, he was not allowed for the teacher, allowed by the teacher होना चाहिए था, तो यहाँ पे बी पार्ट में गलती है। तो आप समझ रहे हैं ना PREPOSITION चार्ट से रिलेटेड कितने सारे क्वेश्चन बनते हैं। चलिए 91 से क्वेश्चन आगे देखते हैं। क्वेश्चन 91 से लेके आगे पूरा पैसेज है, पैसेज में क्वेश्चन होगा। चलिए तो क्वेश्चन पहले एक बार पैसेज पढ़ते हैं। My mom grew up in traditional Chinese. Passage पढ़ने से पहले मैं एक बात और बता दूं कि ज़्यादातर स्टूडेंट ने नीचे लिखा था सर पैसेज को हिंदी में एक्सप्लेन कीजिए। मैं एक बात आपको ये बता दूं, पैसेज करने का सबसे सही तरीका यह है कीवर्ड पकड़ने का। अगर आप वहाँ हिंदी मीनिंग निकालने जाएंगे, हिंदी मीनिंग अगर आपको निकल आती है, आपको सेंस समझ में आता है तो पैसेज थोड़ा ईजिली होता है। लेकिन अगर सेंस आपको नहीं पता चल रहा है तो भी आप कीवर्ड पे फोकस कीजिए, ज़्यादा हिंदी पे ध्यान देंगे तो थोड़ा सा पंगा होगा। आप ये हैबिट डालिए कि आप कीवर्ड पकड़िए। अभी मैं कुछ कीवर्ड आपको पकड़ना सिखाता हूँ कि क्वेश्चन पहले पैसेज पढ़ते हैं, फिर क्वेश्चन पढ़ते हैं, फिर दोबारा एक बार आके पैसेज पढ़ते हैं और फिर वहां से कीवर्ड निकालते हैं। जैसे हम पहले पैसेज पढ़ते हैं, my mom grew up, my mom grew up in traditional Chinese family in which open expression of love were never encouraged. ध्यान से देखिए, my mom grew up in traditional Chinese family in which open expression of love were never encouraged. When she had me and my three siblings, siblings मतलब भाई बहन होता है, she treated us with the same hard hand. It was not that she was a slave driver. Slave driver का मतलब ये हो गया कि वो सख्त, अ, ड्राइवर थी यार, मतलब नेचर से सख्त थी और anything, but she never openly showed affection. Instead she demonstrated that she cared in more practical ways. ठीक है, अगर मतलब एक बार मैं आपको हिंदी बता देता हूँ और आगे से मैं आपको सिर्फ कीवर्ड पकड़ना सिखाऊँगा। My mom grew up in traditional Chinese family. मेरी माँ जो है ट्रेडिशनल चाइनीज फैमिली में पली बड़ी थी, in which open expression of love, जहाँ पे ओपनली जो है लव या फिर प्यार मोहब्बत इस तरीके से बांटना बच्चों के साथ वो थोड़ा, अ, नहीं हो रहा था उस फैमिली में। When she had me and my three sibling, जब मेरी माँ के पास मैं और मेरे तीन सिबलिंग थे, she treated us with the same hard hand, वो सबके साथ वो टफ कड़ाई से व्यवहार करती थी। It was not that she was slave driver, ऐसा नहीं था कि वो सख्त ड्राइवर थी या कुछ और ऐसी थी, but she never openly showed affection, लेकिन उन्होंने ओपनली मतलब खुले तौर पे कभी प्यार शो नहीं किया। Instead she demonstrated that she cared in more practical ways, इसके बजाय वो मतलब एक प्रैक्टिकल वे से काम करती थी। पहले इसका मतलब ये हुआ। अब जैसे ही आपको ये चीज समझ में आ गई, आप कीवर्ड पकड़ना समझिए, आपको कीवर्ड पकड़ना बहुत जरूरी होता है। माय पेरेंट्स, नेक्स्ट पैरा है, my parents could not have been more different emotionally. My dad is really open hearted person who constantly showers us with huge kisses no matter the occasion. अब पापा के विषय में अलग बात थी, यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि जो पापा थे वो माँ से अलग थे और वो अपने एक्सप्रेशन को शो करते थे। After much persuasion from him my mother did try to change. उनके बहुत समझाने पर मेरी माँ ने अपने आप को चेंज करने की कोशिश की, but it was clear that she never felt quite right. लेकिन इसके बावजूद उन्हें यह अच्छा महसूस नहीं होता था अपना इमोशन एक्सप्रेस करना। Eventually she reverted to her old self, फिर वो अपने पुराने रवैये पे ही रही। The difference between my parents was never starker than whenever I brought home good marks, test result from school, my dad would practically jump with joy, offering warm and affection-, affectionate words of congratulation, and my mother, ah, good, good, she would typically say with a tense smile etched on her face, do better next time. Okay, अब यहाँ पे इस वाले पैराग्राफ में मम्मी के बिहेवियर और पापा के बिहेवियर में डिफरेंस बताया जा रहा है। जब एग्जाम्पल दिया है लड़की ने कि उसने एक मतलब जब स्कोर करके आई घर पे तो पापा उछल के किस विस करते थे और, अ, मतलब बहुत शो करते थे और मम्मा बस बोलती है चलो ठीक है अगले टाइम और बेटर करना। I tried not to hold a grudge against her. Last para है, I tried not to hold a grudge against her for being so reserved. मैं माँ के खिलाफ मतलब दुश्मनी या फिर थोड़ा सा वो नहीं होता टेंस हो कि अरे मेरी मम्मी मुझे नहीं चाहती या इस तरीके का कुछ रवैया मैंने अपना नहीं अपनाया, ठीक है, अ, उनके रिजर्व होने की वजह से। That was just her way, मैं ये समझ गया कि ये उनका तरीका है। आई रीजन्ड, मैंने अपने आप से ये क्वेश्चन किया।
अब आपको इसके बाद क्या करना है, क्वेश्चन पढ़ना है। एक बार फटाफट पैराग्राफ पढ़िए, फिर क्वेश्चन पकड़िए, फिर कीवर्ड पकड़िए। अब पूछा जैसे why did the narrator not bear a grudge against her mother. अब यहाँ पे देख रहे हो सबसे पहले ग्रज वर्ड यहीं लास्ट पैरा में आया और यहीं आपका क्वेश्चन बना दिया गया है। तो आप सीधे इसी पैराग्राफ में चले जाइए, कीवर्ड जहाँ पे ये था, I I tried not to hold grudge against her for being so reserve. किस लिए ग्रज नहीं रखता था? For being so reserved. Why did, अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि why did the narrator not bear a grudge, क्यों ग्रज नहीं रख रहा था, और यहाँ पे लिखा है कि क्योंकि वो रिजर्व्ड थी इस वजह से, for being reserved. That was just her way, वो रिजर्व थी और क्या कहते हैं कि ये उनका नेचर है, ऐसा समझा उसने। अब ऑप्शन में आपको ढूंढना है कि इससे रिलेटेड क्या है। She felt that her mother had that kind of nature, उसने सोचा कि मेरी माँ का जो है ये ऐसा ही नेचर है, बस यही वो बता रहा है सेंटेंस में, आपको आप, आगे ऑप्शन देखने की जरूरत ही नहीं है। That was just her way, और यहाँ पे बस उस चीज को नेचर में कन्वर्ट कर दिया गया है कह के कि ये बस उसका नेचर था या फिर उसका वे था। यही ऑप्शन ए आपका सही हो गया। She was satisfied with her father's love, ऐसा नहीं था। Her mother was incapable of loving, ऐसा भी नहीं था। Her mother was angry with everyone, ऐसा कुछ नहीं दिया है। तो आप कीवर्ड देख रहे हैं कैसे पकड़ते हैं, कीवर्ड ऐसे ही पकड़ते हैं कि आपको ये पता होना चाहिए कौन से पैराग्राफ में वो जो क्वेश्चन पूछा गया उसका कीवर्ड है। The the narrator's mother reverted to her old self because, अब उसकी माँ ने अपने आप को वापस पुराना रवैये में क्यों मतलब कन्वर्ट कर लिया। अब ये चीज इसमें समझिए, अभी मैंने आपको हिंदी में एक बार एक्सप्लेन कर दिया है, पैरा सेकंड में था ये चीज। She fought with her husband, उसने हस्बैंड से लड़ाई की, पैराग्राफ में कुछ भी ऐसा नहीं था। She did not feel comfortable in revealing her emotions, ये था, ये आगे था कि वो अपने आप को जो है दोबारा से रिवर्ट बैक इसलिए कर गई क्योंकि उनको अच्छा नहीं लगता था। Then ये ऑप्शन सेकंड आपका यहाँ पे सही है। अगर आप, मैंने अभी तो पैसेज का मतलब आपको समझा दिया है, अदरवाइज आप कीवर्ड के थ्रू जाते तो पैरा सेकंड में आपको सीधे सीधे से मिल जाता। जैसे यहाँ पे लिखा है eventually she revert reverted her old self, ये देखिए अब लिखा है। अब इसके पहले पढ़ लीजिए, he never felt quite right expressing her emotion, वो कभी फील नहीं करती थी कि वो मतलब इमोशंस एक्सप्रेस करने में बेहतर है। बस यही ऑप्शन है आपका। Ninety third, the narrator's mother did not appreciate the narrator's result because the marks were not good, ऐसा कुछ नहीं कहा गया है। The marks could be better, ऐसा भी नहीं है कि और बेहतर हो सकता है, ऐसा भी कुछ नहीं किया है। She was not very expressive, ये रीजन है, पूरे पैसेज में यही बात हो रही कि उसकी माँ ज्यादा एक्सप्रेसिव नहीं थी। तो थर्ड पार्ट आपका सही है। शी वॉज टेंस, ऐसा भी कुछ नहीं था, तो थर्ड पार्ट आपका सोल्यूशन मिल गया। How is the narrator's dad different from her mother, अब यहाँ पे ये पूछा है कि उसके जो पापा थे वो माँ से कैसे डिफरेंट थी। He is dark, ऐसा कुछ नहीं लिखा है कि वो काले थे। He expresses his feelings openly, ये लिखा हुआ है। ही डिसलाइक चिल्ड्रन, ऐसा कुछ नहीं लिखा है। He is persuasive nature, ऐसा भी कुछ नहीं लिखा है। ये डिफरेंट इसलिए थे क्योंकि वो अपनी फीलिंग एक्सप्रेस कर लेते थे, सेंटेंस के सेकंड पैरा में यही लिखा हुआ था।
95, why was the narrator's mother not expressive of her love. अब इसमें यह पूछ दिया गया है कि क्यों नहीं थी ऐसा। अब रीजन क्या है, सबसे पहले लाइन में दिया था कि वो चाइनीज, अ, फैमिली में पली बड़ी हैं, इस वजह से जो है हो सकता है, और उसमें एक लाइन और रखी है वहां से मिल सकता है। तो कुल मिला जुला कि ये जब कीवर्ड मिला, और आपको याद होना चाहिए कि पैरा आपने पहला पढ़ा था तो ये वहां से मिलेगा। अब हम ऑप्शन देखते हैं, she was of Chinese origin, ये पॉसिबिलिटी आपके दिमाग में हो सकता है। It was not her nature, ऐसा कुछ नहीं है। She was a harsh person, ऐसा तो कुछ नहीं कहा गया है। The tradition at her home did not allow her, the tradition at her home did not allow her, ये था वहां पे कि उसके घर का ट्रेडिशन ही ऐसा नहीं था। She was a Chinese origin, जरूरी नहीं है कि चाइना के ओरिजिन वाले सारे के सारे लोग एक्सप्रेसिव ना हो, उसके पापा तो थे, तो ये रीजन तो हम बता नहीं सकते कि she was of Chinese origin, तो हम ये कहते कि चलो ऑप्शन ए ले लिया। The tradition at her home, माहौल उसके घर का ऐसा नहीं था, इस वजह से जो उसकी माँ जो है एक्सप्रेस अपना नहीं कर पाती थी, अपना प्यार एक्सप्रेस नहीं कर पाती थी। तो इस तरीके से आप कीवर्ड के थ्रू जो है आप पैसेज और पैराग्राफ को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 96 देखते हैं। 96 क्वेश्चन में क्या करना है कि आपको अंडरलाइन पार्ट दिया हुआ, इसको इंप्रूव करना है। ये देखिए, both of us had a different opinion about it, both of us had a different opinion about it, आपको चुनना है both of us, each of us और ईच ऑफ अस हैव। एक तो बोथ आपको पता होना चाहिए कि दो के साथ लगता है, ठीक है, और अस लगा है यहाँ पे, प्लूरल फॉर्म कर रही है, अस में हम बहुत सारे लोग होते हैं, तो इसके लिए इस्तेमाल होता है ईच ऑफ अस। अब यहाँ पे एक कंफ्यूजन और होगा, each of us had, each of us have, कि हैड लगाएं या हैव लगाएं। तो इस बात के लिए आप ध्यान रखिएगा कि सेंटेंस देखिए, जो आपका मेन सेंटेंस है जो दिया गया है वो किस टेंस में है, वो दिया है पास्ट टेंस में, तो आप ऑप्शन भी लोगे क्या पास्ट टेंस में, वो प्रेजेंट में नहीं लोगे। तो जैसा दिया हुआ है वो, वो सेम टेंस इस्तेमाल करते हैं, तो ये ऑप्शन आपका सेकंड सही हो जाएगा। The trade union is hell bent at getting its demand fulfilled. The trade union is hell bent at getting the demand fulfilled. अब पहले आपको हेल बेंट का मतलब पता होना चाहिए। ये एक फ्रेज होता है, क्या होता है, एक फ्रेज होता है हेल बेंट, और इसके साथ जो आता है वो होता है hell bent on. Hell bent on, इसका थर्ड आपका, आपका सही होगा। हेल बेंट ऑन का मतलब होता है नरक तक। The trade union is hell bent on getting its demand fulfilled. जो ट्रेड यूनियन था अपने डिमांड पूरी करने के लिए नरक तक जा सकता था। सेंटेंस का मतलब यह है नरक तक जाता है। तो हेल बेंट ऑन का मतलब होता है, करेक्ट फ्रेज याद रखिएगा, हेल बेंट ऑन होता है। अब बात करें 98 की, the police had to break the door to get in. अभी मैंने बताया है, इसके पहले वाले वीडियो लेक्चर में ही बताया है कि अगर जबरदस्ती घुसना हो तो हम क्या लिखते हैं, ब्रेक डाउन। जैसे दरवाजा दरवाजा तोड़ के अगर वो करना हो तो ब्रेक डाउन का मैंने बता, बताया था कि पुलिस मतलब दरवाजा तोड़ के अंदर घुस के, एग्जाम्पल भी सेम दिया था। The police had to break down, had to break down, इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। The police had to break down. Breakup का मतलब होता है जैसे रिलेशन वगैरह ब्रेक करना, ब्रेकअप विद समवन, इस तरीके का। ब्रेक डाउन का मतलब होता है कि दरवाजा वगैरह तोड़ के अंदर जाना। क्वेश्चन नंबर 99 है, the plane landed and shot towards the airport. The plane landed and shot towards the airport. यहाँ पे जो है ये थोड़ा सा कंफ्यूजन करेगा, ये एक ऐसा क्वेश्चन था जो है 25 में से जो बहुत कम स्टूडेंट सही कर पाए होंगे। इसके लिए जो है SSC ने लिया था ऑप्शन, वो लिया था टैक्सीड। इसका कोई explanation भी नहीं दे सकता कि टैक्सीड क्यों लिया गया। The plane landed and taxied towards the airport, इसे एक्सेप्शन की तरह इस वर्ड को ले लीजिए आप कि the plane landed and taxied towards the airport. बात करें क्वेश्चन नंबर 100 की, after a hard day's work I just want to go home. After a hard day's work I just want to go home. पूरे दिन के स्ट्रगल के बाद I just want, मैं घर जाना चाहता हूं, मतलब यह है। अब यहाँ पे जो एरर है आप ऑप्शन देखिए, यहाँ पे बस ये है कि डेज, डेज का मतलब होता है ये प्लूरल फॉर्म हो गया, और डेज इसका मतलब होता है एपोस्ट्रोफी एस, पोजीशन एक तरीके से होता है। अब उसमें यह भी देखना है कि डी ए वाई एस लगना चाहिए या डी ए वाई एस ये लगना चाहिए। अब जब ये होता है D A Y S S, ये एपोस्ट्रोफी दिखाता है, जैसे बॉयज है, बॉयज में अगर इसका प्लूरल मतलब एपोस्ट्रोफी दिखाना हो तो इसके साइड में एस लगाते हैं। लेकिन डेज का क्या होता है ना, डेज का ये वाला पार्ट सही होता है, डेज का एपोस्ट्रोफी ऐसे दिखाते हैं, तो ये इसका पहला पार्ट सही होगा, hard day's work, after a hard day's work part A, D A Y ऊपर कॉमा देन एस वर्क। तो ये रहा आज का जो है सेकेंड शिफ्ट का जो है पेपर। मैं 3-4 पेपर और इस तरीके से आपके पास डिस्कस करूंगा। उसके बाद अगर आपको लगता है कि ये पेपर इसी तरह डिस्कस करना चाहिए मुझे, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। और अगर आप ये चाहते हैं कि मैं इसका जो है अलग-अलग पार्ट अलग कर दूं, जैसे वन वर्ड सारे एक साथ कर दूं और फिर सिनोनिम्स एंटोनिम्स एक साथ कर लूं, फिल इन द ब्लैंक्स वाले पर्सन एक साथ कर लूं, एरर करेक्शन वाले एक साथ कर लूं और वो ग्रामर में करा दूं या ग्रामर जब पढ़ा रहा हूं उसके साथ करा दूं, तो जिस तरीके से आप ये चाहते हैं उस तरीके से आप मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में सजेस्ट कर दीजिएगा। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने बोला था कि सर अलग अलग करिए, बहुत सारे स्टूडेंट ने बोला था कि सर जैसा पेपर आया एज इट इज, तो मैंने दो paper as it is discuss कर दिया है, कुछ और एक दो पेपर मैं एज इट इज डिस्कस करूंगा ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि पेपर किस तरह आता है, क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं, किस किस चीज पे बनते हैं। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो आपका क्वेश्चन बनता है वो सबसे ज्यादा जो है preposition chart, phrasal verb and exception पे बनता है। जो मेरी 50 दिन की क्लासेस होगी मैं इसी सारी चीजों पे बेस फोकस करूंगा कि फ्रेजल वर्ब का करेक्ट यूज क्या होता है, फिर ईडियम का यूज क्या होता है, और कुछ गलतियां हो रही हैं टाइपिंग एरर में गलतियां हो रही है। जैसे लास्ट वीडियो में मैंने पढ़ाया था बियर, बियर को लेके, तो उसकी जगह जो टाइपिंग एरर आया वो बी डबल ई आर लिख के आ गया। तो एक तो आप इसको करेक्ट कर लीजिए कि बी ई ए आर होगा ना कि बियर। तो इसके जितने भी मैंने फ्रेजल वर्ब पढ़ाए हैं उस सब में जो है बी डबल ई आर के जगह बी ई ए आर लीजिएगा आप। इस तरीके से टाइपिंग एरर कहीं होती है तो जो स्टूडेंट, अ, मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता देते हैं कि सर ये एरर हो गई, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ और इससे मुझे इंप्रूवमेंट करने में मदद मिल रही है। अब एक एक घंटे की क्लासेस है और तीन तीन चार चार क्लासेस मुझे देनी पड़ रही है, तो टाइपिंग एरर हो जाती है और समझाते वक्त दिमाग में कुछ और चल रहा होता है तो स्पेलिंग्स पे ध्यान नहीं जा पाती है। सो इसलिए आप कमेंट करते रहिएगा कि अगर कोई भी मिस्टेक हो जाती है, जैसे इतना ज़्यादा क्लासेस चल रही है तो उसमें एक दो मिस्टेक हो ही जाती है, लेकिन आप मिस्टेक कमेंट करते रहेंगे तो मैं रेक्टिफाई कर दूंगा। सो अभी के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में फिर मिलेंगे, आपके साथ पेपर डिस्कस करेंगे, ग्रामर की क्लासेस में मिलेंगे, वोकैब की क्लासेस मिलेंगे। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।